कर दो पिश्राले सदरी वेशलिया मरी वाहिवार नुप्टित में लताने यह पुखालें जो एक काफी चीजें मुझे जो कुछ सवाद आयता इसके बारे में मैं कुछ ज्यादा नहीं जानता लेकिन कुछ ड्रामा है मेरे पास तुम हो उनके जो जो राइटर है कलिल रहमान साहब उनके बारे में किसे नहीं बात किती कि इन्होंने ऐसी बात की है तो मैंने बेकाईदा उसके पर वह खलीलो रहमान साहब का जो है एक वो होता है जो कच्रे में से हीरे उठाता है एक वो होता है जो जो हीरे रह जाते हैं और कच्रा उठाके जमीन से चलके आगे चल पड़ता है कुछ लोग ऐसी होते हैं लाकि कच्रे में से हीरे उठाएं यहां तो हीरों में से कच्रा उठाएं और अपनी अपनी अकात के हि तुनिया में एक आम सी बात को जो है ना एक बतंगड बनाते हैं यह सिमिलर केस यही है जो खलीलोरहमान साफ ने बात की थी मेरे बात तुम हो उनके मैंने बेकाइड़ा ने बात सुनी तो उन्हें भुमात है क् एक मर्ध की नेजर जो है एक अल्लाव जासी है और तो तो इसमें मेरा क्या अपीनन ये है कि अन्हों ने जो बात कि अन्हों भी आ की नियत के उपर हमें ये शक नहीं करना चाहिए नहीं है, ना थो नहीं हुख किया, नहीं कृफर किया, लेकिन बात ये है कि कुछ पाकिस्तान में एच्छे फिरका वाले ऑलमा हैं जैसे इक्जाम्पल मैं आपको जूनयद जम्षेद का एक्जाम्पल देता है जैसे जूनयद जम्षेद ने एक बात गही थी यौ्छ था उनके उबर भी बेकाईदा मैंने वो वीडियो देखा था जो एरपोर्ट के उपर उनके पर एक अटायक देखा था मुझे एक चीज़ बताएं यह जो एक एक आम इंसान से भी बात पुछेंगे कि क्या यह लोग जो यह इसी हरकतें करते हैं आद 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 फाउंडर आफिस बात को इतना बढ़ावा मत देख क्योंकि यह भी एक शेतानी हरकत होती है क्योंकि एक हदीस के मुताबिक रसूल सल्वाल सलम मैं फरमाया था कि मुझे इतना ना बढ़ाओ कि तुम एक दूसरे के खून के प्यासी हो जाओ जैसे इसाई लोगों ने अधरत इसाई लोगों अस्ताइब तो सिमिलर केस यहीं पर है जैसे जुनेज जमशेद ने एक बात किती तो पाकिस्तान में एक ही फिरका है जो यह बात को बतंगड़ बनाता है जो बात को फिलाता है और खून खराबे करवाता है आपस में मुसलमान देखे जिसने यह कहा है कि अल्ला एक है और यह कहा कि रसूल सलल आखरी रसूल है और रसूल के बाद कोई नहीं है और यहां पर फुल स्टॉप है वो मुसलमान है चाहे वो अहले अधिस हो चाहे वो हन्फी हो मल्की हो शाफी हो हमली हो कोई भी हो चाहे वो दियो बंदी हो तबली की हो यह वो ब्रेल भी हो कोई भी फ रसूल के बराबर खड़ा कर रहा है तो समझे के वो कुफर में चले गया ही इस इंटु ता कुफर ही नौ लोंगर मुस्लिम तो उसको दुबार वापिस एक फुल स्वाप लगाना पादेगा रसूल कर रहा हूं हम बात कर रहे हैं एक बीच में एक शैतान है अब शैँ ने इस단 कर दिदा इसने यह बात किया ईपके तो आनुने खवें बहात कीए उगया हैopes नहीं की नातों ना तो शिर्क किया एक उन्हें एक सिंपली बात की थी कि जो शोहर की जो एक फित्रत है वो खुदा जैसी बिल्कुल ठीक बात है क्योंकि अल्ला ताला शिर्क बरदाश्ट नहीं करते है ठीक है जैसे फॉन एक्जैंपल एक माने एक बेटा पैदा किया है जो बेटा बड़ा एक समझे कि मा के दो बेटें एक बेटा जो है वो वो गुनागार है जैसा भी है लेकिन मा को मा कहता है एक वो बेटा है जो जो अपनी मा को मा नहीं समझता लेकिन अच्छा है तो मा इन दोनों में से किसको कबोल करेगी उसको कबोल करेगी जो बेशक शरारती है जो शरारत کرتا ہے غلط کرتا ہے لیکن ماں کو ماں کہتا ہے لیکن ایک چاہے جو بہت اچھا ہے لیکن وہ ماں کو ماں کی سمجھتے نہیں ہو سمجھتے ایک پڑوسی والی اس کی ماں ہے سمجھے کہ ایک پڑوس والی اس کی ماں ہے اس کو ماں کہہ رہے کہ یہ میری ماں ہے تو ماں کا دل کے پر کیا بجھے گی تو سیملر کیس ہی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میرے ساتھ کشی کو شریک ٹھہرائے گا اس کی ساری زندگی کے عمل میں اڑا دوں گا مسلمان وہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ صرف ایک ہی اللہ ہے کرنے والا اور صرف ایک اللہ ہی ہے بنانے والا اور صرف ایک اللہ ہی ہے سب کچھ کرنے والا جیسے سوری یونس کی آیت 110 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک سمجھے کہ جتنا بھی انسان کی جو اچھائی برائی جو اس کا رزق ہے جو سب کچھ ہے اور اس کے ساتھ جو غلط ہو رہا ہے اچھا ہو رہا ہے वो इनसान के कर्मों की वज़ा से होता है लेकिन जो कुछ होता है इन सब का फैस्टा करने वाला सिर्फ एक अल्ला है जो ये मानता है वो मुसल्मान है अब जो खली लॉर्मान ने बात के थी कि जो इनसान की जो जो मर्द की जो एक फितरत है जो खुदा जैसी है जैसे फून वो अपनी बीवी से लिए सब कुछ करता है। वो अपनी बीवी के लिए यहां सब ने जाने सब किर रह давайте सब कर रहा और बीवी को एहसास भी नहीरा कि मिम Dumags मिरा मिचे मिरा शोहर जो सब कुछ करता है लेकिन फाइनली में क्या होता है कि वो सब कुछ करने के बाद वो और उस शक्स को धोका दे रही है और वो किसी और मर्द के साथ उसके तालुकात है अब ये चीज़ शोहर जो है वो परदाश नहीं कर सकता है उदो आखिर में उसको छोड़ देता है ठीक है अब इसमे कुफर का हैं और शिर्क का है कुछ लोग ये कहते हैं कि अल्ला की जो जो फितरत है जो जैसे अल्ला की आट्रीब्यूट है जैसे उनके नाम जैसे की दूते हैं अब ज्येद देना मतिन और अवन्हेर ताफिर महाद को कर दो कि आए और वासी जैसे है कर देनां जाहर जाहिर कर देना वाली है मताली है बर अत्वाब अच्छा ये जो आट्रिब्यूट्स है जो अल्ला तरह ने और हदीसों से और और कुरान से कॉम्पाइल किया गया है ठीक है ये जो जतने भी नाम है ये एक नाम की जो क्वालिटीज है ये सिर्फ आल्ला के लिए ही है अगर मैं कहता हूं कि मैं बहुत रहमान हूं हूं मैं बहुत रहम दिल हूं और मैं रहमान हूं और मैं रहीम हूं क्या मतब्शन है जो एक इंसान कह रहा है is something compared to the creator आप समझें कि एक बनाने वाला creator है और एक है creations है creations की जो qualities है वो creator में compatibility होई ही नहीं सकती इस इस बियोंड thinking और ऐसा सोचना भी एक गलत है और कुफर है ऐसा बिलकल भी comparison नहीं करने चाहिए अचा फिर दूसरी आयत है जो सुरत 112 सुरत की आयत नमर चार में अल्ला तला परमाते हैं जैसे फुन एक बनाने वाला है और पाकी सब creations है अब creations की जो qualities है वो चाहे हम अपनी जो दुनिया है ना उसके बराबर में हम रहम दिल हो जाएंगे ना लेकिन compare to the creator जो है उसकी comparison नहीं हो सकती क्योंकि एक अल्ला तला की qualities और एक इनसान की अगर मैं कहता है कि मैं बहुत रहम दिल करने वाला हूँ मैं सब कुछ करने वाला हूँ अच्छा इनसान अगर ये भी कहते हैं ना कि मैं सबसे ज़्यादा रहम करने वाला हूँ he is talking about the creation वो एक creations के दाइरे में बात कर रहा है अगर मैं कहता है कि मैं बहुत रहमान हूँ मैं बहुत बहुत ज़्यादा रहम करने वाला हूँ अगर कोई इनसान ये कह दे ना कि मैं अल्ला से भी बढ़के रहम करने वाला ना उजब ल्ला तो वो एक शिर्क में चले गया त उसको अपना दुबारा कलमा पढ़के दुबारा मुसल्मान होना पड़ेगा क्योंकि उसके मुझे कैसी अल्फाज निकले जो एक शिर्क वाले हलपाज दे अब ये भी एक लफ़ज है कि वो दिल से कह रहा है उसके मुझे निकल कि ये भी एक डिफरंट टॉपिक है क्यों तो अल्ला के बारे में ये सोचना ही खलाता है हम सिर्म माने कि वह हमारा क्रियेटर है तो बात और रही थी खलील और हमानी जो बात की थी कि जैसे एक शिर्क अल्ला बरताशनी करते हैं कि दूसरा मर्द हो इस तरही उसको छोड़ दिया अब जो टॉपिक ये था कि बात का लोगोंने कि बढ़ंगा अक बतंगड बना बात का ये सब शैयतین हरकात हैं इन हरकात से मेरी ऑलमा से दर्फ़ास है इस किसम की हरकात ना करें अच्छा पकिसन में ये करने वाला करना है एक ऐस प्रुटिकलर फ्रुट है जो करने वाला मैं जिसका नाम नहीं लेना चाता है उसे उनकी ही आदत है जैसे जाने जम शेब शोचंश्य उपने अगर समझें कैंवें कि वह ऊई समुझें कि एक एक आक बगएर बुरी नियत के ये बात कि थी वह जो अब वहा कुझेता है आड जो को यह एक बात करत है notice है और यह वहीं पर पर अल्ला की लानत है जो इतने वो एक शायतीन बने हुए हैं कि एक इनसान के हाथ जोड़के एक खुले हाँ, पब्ली करी हाथ जोड़के माफी माफी मांग रहे हैं, और एक हम माफी नहीं कर रहे हैं, बई तुम्हारे बाकवा इसलाम है, तुम्हारे घर में इसलाम पैदा और हमें जब किसी को कनवे मैसेज करना है तो कनवे मैसेज करें अच्छी तरीके से समझाएं किसी को जैसे जैसे सुरत नहल की आयत में एक सब्सक्राइब कर दो बात करो ना कि आप उसको एक घुंडा-गर्दी बदमाशी कर रहे हैं जैसे पाकिसान में फिरकावारियत के हरकतेNo पूरे पाकिसान में कर रहा है यह सब शयातेनी हरकते जेसक्त बॉ darle की सनना क्ष़ दूनिया में लेकि किसने हक दिया, थिया तू एख दी दिया रिख वूँढर में ऑनलह औरू रसूल के ठेकिया हख दीय क्योंकि तुम्हारी भी वही वोगात है, जो दूसरों की वगात हैं, लेकि तुम कोन होते थे, किसे को पर जिजजिशिंग करने वाले थे, भी अल्ला का वली हो, किसी का कोई हक नहीं बनता, किसी के उपर कोई जजज करने का कि इसने काफिर हो गया, इसने ये कह दिया, उसने कह दिया, क्योंकि ये सारी हरकतें शायतीनी हैं, जिसने एक कलमा पड़ा है, ला इला इल्ला अल्ला के आखरी नभी है, हिजजा मुस्लिम, वो और वो हमारा बाई है, तो किसी के बारे में जजज ना करें, जो खलील और रह्मान साहब ने बात की थी, जिस लगए जनरल ठाग, और वो समझाने की कोश्य करें थी, कि एक एक मर्द किस तरह एक औरत के उपर, वो खर्चा क देता है, लेकिन फाइनली और जो है, उसको दोगा दे के किसी और के साथ चलिया दे, so this was like a simple talk.